महमारी के इस दोर में भी स्वास्ट विभाग लापरवाही की अपनी अदालत नहीं छोड़ रहा है इस बार स्वास्ट विभाग से ऐसा कारणामा हो गया जी से सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे जब इस मामले का पता अस्पताल प्रशासन को चला तो उनके होश उड़ गए मामला उस समय खुला जब करोना के कारण मौत का शिकार हुए 62 वर्षय व्यक्ति का शव उनके परिजन लेने अस्पताल में पहुँचे शव ग्रेमे से जब वह शव लेने गए तो पता चला कि उनके परिजन का तो वहाँ शव ही नहीं है परिजनों के शोर मचाने पर अस्पताल प्रशासन की नेन तूटी और आनन फानन में जान शुरू की गई तो पता चला कि उनका शव तो बीते दिन ही कोई और ले गया है फिलहाल मामला सुलज गया और परिजन भी संतुश हो गये मगर ये पूरा घटना करम अस्पताल प्रशासन पर बड़ा सवाल छोड़ गया है क्या लापरवाय की ये हद भी कहीं हो सकती है मेरे मामा जी शर्वन भातिया जी 7-8 दिन से सीविल होस्किटल में एडमिट है जी उनने रख रखाते हैं अको पता लगा है जी ऐड़ डोक्टर के उसमीटैस के छे बज के में मैमा जी देथ हो गी है हम आया है मीमी वी स्टाफ में एस्टील हौस्किटल नर्स हैं आज सबुँकर को दॉन्यों गोर जवाब दिया गया है मेरी मामी जो नर्शन को जवाब दिया है कि डेथ होगी है और हमने मुर्दागर में लाश रख दी है वहां से तो मैंने कहा जी मेरे को कोई कागच कुगच कोई भी जो उनका बैग है कहते हैं जी हमारी नाइट ड्यूटी चेंज होगी है कल सुबह आप आजाना आपको डेड बोडी दे देंगे सुबह नो बज़े से मेरा भाई बिगड से आ गया जी वो खड़े है तो यही जवाब दिया जा रहा है कि हमारे पास एक एम्बुलेंस है वो गई हुई है जब आएगी आपकी डेड बोडी रख देंगे और जहां से होता है वहाँ पर आपको चले जाना है दो दिन पहले मेरी मामीजी की इनकी वईस की भी देथ होई है तो हम गया है तो शाम को जो अबुलेंस आई है तो इन्हों ने का जी हमारे पास डैड बोडी नहीं है मेरे बाई ने अंदर जाके मोर्चरी के अंदर शब ग्रह चैश करी है उसके बाद हम आये हैं जी मैंने खुद अच्छी तरह से जाके चेक करें शकल देखिए के क्विंट में उसमें से कोई डेड बोडी नहीं है और एम्बलेस वालों से बात करी है कहते जी कि रात के बोडी आगी है लेकिन हम आज सुबह एक ही लेडी की बोडी लेके गए हम और कोई बोडी नहीं लेगे तो प्रशाशन की लापरवाई की वज़े से अब शाम को कितना टाइम हो गया मैंने नहीं देखा लेकिन हमें अभी तक कोई जवाब नहीं दे रहा हमारे परिजन की डेड बोडी नहीं मिल रही जो की एक आम नागरी और सभी के साथ की प्रशाशन की बहुत बड़ी लापरवाई है